Hello friends, welcome to study 147। आज की वीडियो में हम Daily Current Affairs 2023 को कवर करेंगे, जिसमें 20 दिसंबर 2023 से रिलेटेड जितने भी Current Affairs के क्वेश्चन हैं, साथ ही क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट जीके को भी हम कवर करेंगे। तो चलिए बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं आज का हमारा इंपॉर्टेंट लेक्चर। तो आज का हमारा सबसे पहला क्वेश्चन है कि हाल ही में किसने विजय हजारे ट्रॉफी 2023-24 का खिताब जीता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हरियाणा राज्य। यानी कि जो हरियाणा राज्य है इसने अभी हाल ही में विजय हजारे ट्रॉफी इसका खिताब जीता है। यहीं पे बात कर लेते हैं विजय हजारे ट्रॉफी से रिलेटेड इंपॉर्टेंट जानकारी की। तो इसका फाइनल मैच जो है यह गुजरात के राजकोट में सौराष्ट्र क्रिकेट स्टेडियम के अंदर इसका आयोजन किया गया। विजेता टीम की बात की जाए तो इसकी विजेता टीम रही थी हरियाणा, और हरियाणा ने यह पहली बार जीता है। उपविजेता टीम की बात की जाए तो उपविजेता टीम रही है राजस्थान। यहीं पे बात कर लेते हैं प्लेयर ऑफ द मैच, यह सुमित कुमार बने हैं जो कि हरियाणा के हैं। विजय हजारे ट्रॉफी, इसे रणजी वनडे ट्रॉफी के रूप में भी जाना जाता है। सबसे सफल टीम की बात की जाए तो यह रही थी तमिलनाडु की टीम, जिसने अब तक 5 बार इसका खिताब जीता है। 2022-23 के विजेता की बात की जाए तो यह कौन है? सौराष्ट्र। नेक्स्ट बात कर लेते हैं यहीं पे कुछ इंपॉर्टेंट ट्रॉफियां या फिर अवार्ड जो अभी हाल ही में हुए थे, जिसमें सबसे पहले बात कर लेते हैं देवधर ट्रॉफी की, जिसका आयोजन 2022-23 के अंदर हुआ था। इसमें यदि विजेता टीम की बात की जाए तो विजेता टीम तो यह तो रही है साउथ जोन। यहीं पे यदि उप विजेता की बात की जाए या फिर सेकंड नंबर पे जिसने जो भी टीम आई थी उसकी बात की जाए तो वो कौन सी टीम होने वाली है, तो उप विजेता टीम इसके अंदर है ईस्ट जोन। दलीप ट्रॉफी यह साउथ जोन ने जीती थी, जबकि उपविजेता है वेस्ट जोन। रणजी ट्रॉफी 2022-23 सौराष्ट्र ने जीती थी, जबकि उपविजेता कौन है? बंगाल है। उनसठवां ईरानी ट्रॉफी यह शेष भारत ने जीती थी, जबकि एमपी है इसका उपविजेता। और 60वें नंबर की ईरानी ट्रॉफी यह भी शेष भारत ने जीती थी, जबकि उपविजेता कौन है? सौराष्ट्र। सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी 2023 पंजाब ने जीती है, जबकि उपविजेता कौन है? वडोदरा। बड़ोदरा। विजय हजारे ट्रॉफी यह अभी हाल ही में हरियाणा ने जीती है, जबकि उपविजेता कौन सी टीम रही है? राजस्थान की टीम इसमें उपविजेता रही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारतीय वायुसेना ने कौन सी एक स्वदेशी वायु रक्षा मिसाइल प्रणाली का सफल परीक्षण किया है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? समर। समर रक्षा प्रणाली जो है इसको अभी हाल ही में भारतीय वायुसेना के द्वारा लॉन्च किया गया है। यहीं पे यदि बात की जाए कि 17 दिसंबर 2023 को भारतीय वायुसेना ने युद्ध अभ्यास अस्त्र शक्ति 2023 के अंदर समर नाम से एक एयर डिफेंस मिसाइल सिस्टम का सफल परीक्षण किया है। यह अभ्यास एयर फोर्स स्टेशन जो कि कहाँ पे स्थित है, सूर्यलंका आंध्र प्रदेश के अंदर स्थित है, यहाँ पे इस सिस्टम का सफल परीक्षण किया था। पहली बार Samar air defence system Samar इसका सफल परीक्षण किया गया है। यहीं पे बात की जाए कि इसकी स्पीड कितनी है, 2.55 मैक की इसकी स्पीड है और इस डिफेंस सिस्टम में दो लॉन्चिंग प्लेटफॉर्म है, जरूरत पड़ने पर दोनों से एक साथ मिसाइलों को लॉन्च किया जा सकता है। यहीं पे यदि नेक्स्ट क्वेश्चन की बात की जाए, यहीं पे यदि बात की जाए कि भारतीय वायुसेना ने एक आकाश एयर डिफेंस सिस्टम से सिंगल फायरिंग से एक साथ चार लक्ष्यों को तबाह कर दिया और ऐसा करने वाला भारत यह पहला देश बन गया है। आकाश मिसाइल यह हमारी पहली स्वदेशी निर्मित मध्यम श्रेणी की सरफेस टू एयर मिसाइल थी। यहीं पे हम बात कर लेते हैं डीआरडीओ की। डीआरडीओ जिसकी फुल फॉर्म क्या है, defence research and development organisation, ये इसकी फुल फॉर्म है। इसकी स्थापना सन 1958 के अंदर इसकी स्थापना हुई थी। हेडक्वार्टर कहाँ पे स्थित है, नई दिल्ली के अंदर। वर्तमान में इसके चेयरमैन की बात की जाए तो समीर वी कामत इसके चेयरमैन है। आदर्श वाक्य की बात कर लेते हैं, स्ट्रेंज ओरिजिन is in knowledge, यानी कि बलस्य मूलम विज्ञानम, ये हो जाएगा इसका आदर्श वाक्य। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय प्रवासी दिवस कब मनाया गया? तो अंतर्राष्ट्रीय प्रवासी दिवस ये प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है, 18 दिसंबर के दिन। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, 18 दिसंबर। यहीं पे यदि इस बार की इसकी थीम की बात की जाए तो इसकी थीम क्या हो जाएगी, एक्ट टुडे, ये इस बार की इसकी थीम है। इसी के साथ साथ ये तो क्या था, अंतर्राष्ट्रीय प्रवासी दिवस था, लेकिन क्वेश्चन में क्या पूछ लेता है कि प्रवासी दिवस कब मनाया जाता है। तो यदि क्वेश्चन पूछ ले कि प्रवासी दिवस कब मनाया जाता है तो यह प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है, 9 जनवरी के दिन। क्यों मनाया जाता है 9 जनवरी के दिन? क्योंकि 9 जनवरी सन 1915 के दिन क्या हुआ था कि जो गांधी जी थे यह दक्षिणी अफ्रीका से भारत लौटे थे, इसीलिए 9 जनवरी को प्रतिवर्ष प्रवासी दिवस मनाया जाता है। और इसकी शुरुआत कब हुई थी, सन 2003 के अंदर। तो अंतर्राष्ट्रीय प्रवासी दिवस 18 दिसंबर के दिन, थीम थी एक्ट टुडे। प्रवासी भारतीय दिवस 9 जनवरी को मनाते हैं, शुरुआत हुई थी 2003 के अंदर। क्यों हुई थी? क्योंकि 1915 के अंदर महात्मा गांधी यह दक्षिणी अफ्रीका से भारत लौटे थे। यहीं पे हम कुछ इंपॉर्टेंट दिवसों को कवर करेंगे, जैसे कि 11 जुलाई को क्या मनाया जाता है, विश्व जनसंख्या दिवस। 18 जुलाई को अंतर्राष्ट्रीय नेल्सन मंडेला दिवस, 26 जुलाई को कारगिल स्मृति दिवस मनाया जाता है, 1 दिसंबर को विश्व एड्स दिवस मनाया जाता है। 4 दिसंबर की बात की जाए तो नौसेना दिवस मनाया जाता है। 9 दिसंबर को अंतर्राष्ट्रीय भ्रष्टाचार विरोधी दिवस मनाया जाता है।
16 दिसंबर के दिन विजय दिवस मनाया जाता है और 18 दिसंबर को क्या मनाया जाता है? अंतर्राष्ट्रीय प्रवासी दिवस मनाया जाता है। ये 16 दिसंबर को विजय दिवस क्यों मनाया जाता है? क्योंकि 1971 के अंदर जब भारत और पाकिस्तान का युद्ध हुआ था, जो कि 13 दिन तक चला था, उस समय भारत की विजय हुई थी, इसीलिए 16 दिसंबर को विजय दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने तमिल संगम के दूसरे चरण का उद्घाटन कहां पे किया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वाराणसी के अंदर। यहीं पे हम कुछ इंपॉर्टेंट जीके को कवर करेंगे। जैसे क्वेश्चन पूछ ले कि पहली बार दिव्यांगों का महाकुंभ ये कहाँ पे आयोजित किया गया? राइट आंसर हो जाएगा वाराणसी के अंदर। विश्व का सबसे बड़ा अंतर्राष्ट्रीय मंदिर सम्मेलन और एक्सपो, इसका भी आयोजन वाराणसी के अंदर किया गया। काशी तमिल संगम का आयोजन वाराणसी के अंदर किया गया। वन वर्ल्ड टीवी समिट का आयोजन वाराणसी के अंदर किया गया। विश्व की सबसे लंबी नदी क्रूज यात्रा यह वाराणसी से शुरू हुई थी और कहां तक चली थी? यह डिब्रूगढ़ के बीच में, और इसे क्या कहा गया? गंगा विलास। एससीओ की पहली कल्चरल एंड टूरिज्म कैपिटल कौन सी बनी है? यह वाराणसी बनी है। इंपॉर्टेंट हो जाएगी, यानी एससीओ। एससीओ के फुल फॉर्म क्या है? शंघाई सहयोग संगठन। इसकी पहली कल्चरल एंड टूरिज्म कैपिटल यह वाराणसी है। रोपवे सेवाएं इनको सार्वजनिक रूप से उपयोग करने वाला पहला शहर यह भी कौन सा बन चुका है? वाराणसी बन चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं यहीं पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिसंबर 2023 में अंतर्राष्ट्रीय गीता महोत्सव इसका आयोजन कहाँ पे किया गया? तो गीता महोत्सव की बात की जाए तो इसका आयोजन हरियाणा के अंदर किया गया है, यानी राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। यहीं पे बात की जाए अंतर्राष्ट्रीय गीता महोत्सव की, तो इसकी शुरुआत तो कब हो गई थी? सन उन्नीस सौ नवासी के अंदर, लेकिन राष्ट्रीय उत्सव इसको घोषित किया गया था सन 2002 के अंदर, जबकि अंतर्राष्ट्रीय स्तर का दर्जा इसको सन 2016 के अंदर दिया गया। 2019 के अंदर यह त्योहार देश के बाहर पहली बार कहां पे? मॉरिशस और लंदन के अंदर मनाया गया था। April 2023 के अंदर अंतर्राष्ट्रीय गीता महोत्सव का आयोजन ऑस्ट्रेलिया के अंदर किया गया। 2024 के अंदर आयोजन अमेरिका के अंदर किया जाएगा। प्रथम अंतर्राष्ट्रीय गीता पार्क की स्थापना ये कहां पे की गई है? बेपंटन कनाडा के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में सर्ववेद महामंदिर का उद्घाटन कहां पे हुआ है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वाराणसी के अंदर। जो आपको फोटो में दिखाई दे रहा है यही है सर्ववेद महामंदिर, जो कि यह जो मंदिर है यह क्या है? विश्व का विश्व का सबसे बड़ा ध्यान केंद्र है।
और यह जो महामंदिर है इसका उद्घाटन अभी हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा किया गया था। और इसके अंदर यदि सीटिंग व्यवस्था की बात की जाए तो इसमें एक साथ बीस हजार से भी अधिक व्यक्ति इसके अंदर बैठ सकते हैं। साथ ही इसके ऊपर की तरफ यहाँ पे जो गुंबद दिखाई दे रहा है, इस गुंबद को एक सौ पच्चीस कितनी एक सौ पच्चीस पंखुड़ियों वाले कमल के बुंग-, कमल के गुंबद से इसको सजाया गया है। तो यह था सर्ववेद महामंदिर जिसका उद्घाटन अभी हाल ही में वाराणसी के अंदर किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंडर 19 एशिया कप 2023 की विजेता टीम ये कौन सी रही है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बांग्लादेश। बांग्लादेश ने अभी हाल ही में अंडर 19 एशिया कप 2023 इसका खिताब जीत लिया है। यहीं पे बात की जाए अंडर 19 एशिया कप 2023 की, तो ये कौन से क्रम का था? 10वें नंबर का। इसका आयोजन यूएई के अंदर किया गया। विजेता टीम बांग्लादेश रही है, जबकि उपविजेता टीम कौन सी रही है? यूएई। यहीं पे यदि बात की जाए कि सर्वाधिक विजेता टीम कौन सी रही है, तो यह रही है अपने देश भारत की टीम, जिसने अब तक 8 बार इसका खिताब जीत लिया है। यानी टोटल 10 बार यह हुआ था, जिसमें से 8 बार जो है अंडर 19 एशिया कप इसका विजेता कौन रहा है? भारत। जबकि अब की बात इसका विजेता कौन सा देश रहा है? अपना पड़ोसी देश बांग्लादेश। यहीं पे हम बांग्लादेश की बात कर लेते हैं। बांग्लादेश की राजधानी है ढाका और इसकी मुद्रा क्या है? टका। भारत से यदि इसकी अंतर्राष्ट्रीय सीमा की बात की जाए तो चार हजार छियानवे किलोमीटर यह अपनी सीमा साझा करता है अपने देश भारत से। तो ये था आज का हमारा एक इम्पोर्टेंट Current Affairs का वीडियो। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, साथ ही हमारे YouTube channel study147 को Subscribe करना ना भूलिएगा। जल्द ही मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।